पाठ बारह, Pongal. भारत को त्योहारों का देश कहा जाता है। इस देश में शायद ही कोई दिन ऐसा हो जिस दिन कोई पर्व त्योहार न मनाया जाता हो। Pongal तमिलनाडु में मनाया जाने वाला एक प्रसिद्ध त्योहार है, जो तई नामक तमिल महीने की पहली तारीख को मनाया जाता है। तमिलनाडु में धान की फसल समेटने के बाद लोग खुशी प्रकट करने के लिए Pongal का त्योहार मनाते हैं। यह दिन जनवरी के मध्य में आता है। Pongal उत्तरायण के आरंभ का सूचक है। उत्तरायण का अर्थ है सूर्य का उत्तर दिशा में गमन। Pongal के पहले और बाद वाले दिन का भी Pongal जितना ही महत्व है। Pongal के पहले वाले दिन को बोगी कहते हैं। इस दिन लोग अपने-अपने घरों की सफाई करते हैं, पुरानी और बेकार चीजों को फेंकते हैं या जला देते हैं। Pongal से पहले सारी रात लोग बेकार चीजों की होली जलाते हैं। चीजों को जलाते हुए लड़के छोटे-छोटे ढोल पीटते रहते हैं। इस ढोल को तमिल में बोगी कोट्टू कहते हैं। ये ढोल इसी दिन के लिए बनाए जाते हैं। सांझ को जब घर में सफेदी हो चुकी होती है, तब फर्श को रगड़ रगड़ कर धोया पोंछा जाता है। चावल के आटे से फर्श पर कुछ आकृतियां बनाई जाती हैं, जिन्हें कोलम कहते हैं। कोलम नई फसल के चावल से बनते हैं, इसलिए इसका विशेष महत्व है। कोलम के सुर्ख आटे को पानी में घोलकर उससे प्रत्येक कमरे के भीतर दीवारों के साथ-साथ पट्टियां बनाई जाती हैं। Pongal के लिए एक विशेष बर्तन खरीदा जाता है। उसमें दूध, नई फसल के चावल, गुड़ और मसाले डालकर सूर्य देवता के लिए शर्करई का भोग तैयार किया जाता है। इसीलिए इस दिन को शर्करई Pongal कहते हैं। जिस बर्तन में Pongal बनाते हैं वह Pongal पानई कहलाता है। बर्तन के गले पर हल्दी का पौधा बांधा जाता है। तमिलनाडु के लोग हल्दी को पवित्र मानते हैं। हल्दी और धान की फसल एक साथ निकलती है। इन्हीं दिनों ईख की फसल भी तैयार हो जाती है। Pongal की पूजा से पहले नए कपड़े पहनना जरूरी है, तभी पूजा में बैठने की अनुमति मिलती है। फिर सबके बीच शर्करई Pongal बांटा जाता है। ईख काट काट कर गंडेरियां बनाई जाती हैं। तमिल में ईख को कुरुम्बु और गंडेरी को कुरुम्बु तुंडम कहते हैं। Pongal के बाद वाला दिन mattu Pongal के रूप में मनाया जाता है।
इस दिन पशुओं के प्रति कृतज्ञता प्रकट की जाती है, क्योंकि सारे साल वे ही परिवार की सेवा करते हैं। गायों के मस्तक पर हल्दी कुमकुम लगाई जाती है। उनके गले में पुष्प हार डालकर उनकी पूजा की जाती है। उसके बाद उन्हें Pongal खिलाया जाता है।
खेतों में काम करने वाले लोग बैलगाड़ियों, हलों और दूसरे औजारों, हथियारों पर रंग रोगन करते हैं। बैलों के सींगों को घिस-घिस कर नोकदार बनाया जाता है। उन पर रंग रोगन लगाकर उनकी नोकों पर धातु के छल्ले मढ़ दिए जाते हैं। ये तैयारियाँ होती हैं मंजी विरट्टू के लिए। रंग बिरंगे सींगों वाले बैल गले में मनके और घंटियाँ टनटनाते हुए गलियों में दौड़ते हैं। उनके पीछे युवकों के झुंड चलते हैं। कभी-कभार कोई युवक किसी बैल को घेर कर उसकी पीठ पर सवार हो जाता है। कुछ फासले तक उसे दौड़ाने के बाद वह बैल के गले में बंधी रुपयों की थैली उतार लेता है। रुपए उसी युवक के हो जाते हैं।
पर सब बैल इतनी आसानी से काबू में नहीं आते। कुछ बैल तो बड़े उग्र होते हैं। अगर कोई उनके निकट जाकर उनकी सवारी करने की कोशिश करता है या उनके गले में पड़े फूलों के हार या रुपयों की थैली उतारना चाहता है तो वे भड़क उठते हैं। फिर भी कई लोग अकेले ही या मिलजुल कर बैलों से टक्कर लेते हैं। बहुत ही रोमांचक दृश्य देखने को मिलता है। सायंकाल ग्राम देवी के मंदिर परिसर में महिलाएँ पूजा करने आती हैं। इसके बाद शुरू होती है बैलगाड़ियों की मनोरंजक दौड़, जिसमें सभी आयु वर्ग के लोग उत्साहपूर्वक शामिल होते हैं।